Everyone, I welcome you all to Awakening Classes. Supervisor का स्पेशलाइजेशन पोर्शन हम डिस्कस कर रहे थे। अपने लास्ट लेक्चर में हमने सोशल इंस्टीट्यूशन के बारे में पढ़ा था, जिसमें हम नॉर्म्स और वैल्यूज़ के बारे में हमने डिस्कस करा था। आज के इस लेक्चर में हम folkways एंड mores जो हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। और एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी है, जो भी बच्चे आप में से फाइनेंस एसआई का एग्जाम देने जा रहे हैं, आपके लिए मॉक टेस्ट जो है वो स्टार्ट कर दिया गया है हमने चैनल पे। आपको एक मैं वीडियो का लिंक डाल दूंगा कमेंट सेक्शन में, तीन चार मिनट की वीडियो होगी जिसमें मैंने बताया किस तरह से आपने इनरोल करना है। तो आप मॉक टेस्ट में इनरोल कर सकते हैं और बहुत अच्छा मॉक टेस्ट है जिसमें आप सीबीटी बेस भी करवाएंगे प्लस ओएमआर बेस भी आपको टेस्ट करवाएंगे। तो जितने भी आप में से बच्चे फाइनेंस एसआई का एग्जाम देंगे वो ज़रूर इनरोल करना, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक folkways के साथ। पहले ना थोड़ा कल वाला रिवाइज कर लेते हैं। देखो हमने पढ़ा था, लास्ट पे चल के रिवाइज करते हैं, कोई जगह ढूंढते हैं। हमने पढ़ा था किसको, सोशल इंस्टीट्यूशंस के बारे में, ठीक है। सोशल इंस्टीट्यूशंस में मैंने आपको बोला था हमने चार चीज़ें पढ़नी है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे किसके बारे में, हमने पढ़ा था नॉर्म्स के बारे में, ठीक है। फिर हमने पढ़ा वैल्यूज़ के बारे में, हमने पहले पढ़ा नॉर्म्स के बारे में, फिर हमने पढ़ा किसके बारे में, वैल्यूज़ के बारे में, और आज हम किसके बारे में पढ़ेंगे, folkways और mores के बारे में, ठीक है। अब नॉर्म्स के बारे में हमने पढ़ा था, मैंने आपको बोला था नॉर्म्स जो होते हैं वो ग्रुप लेवल पे होते हैं। ये क्या थे, ग्रुप शेयर्ड एक्सपेक्टेशन। क्या, ग्रुप शेयर्ड एक्सपेक्टेशन, मतलब आपको ग्रुप लेवल में क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए। मतलब सोसाइटी आपको बोलती है कि आपको सोसाइटी लेवल पे ये ये करना चाहिए, ग्रुप लेवल पे ये ये करना चाहिए, उनको क्या बोला जाता है, नॉर्म्स। फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया था कि जैसे अगर आप किसी वर्शिप वाली जगह में गए हैं, आपका आपका एक नॉर्म है कि आपको दूसरे किसी पर्सन को डिस्टर्ब नहीं करना। अगर आप किसी दूसरे पर्सन को डिस्टर्ब करते हो रिलीजियस प्लेस में जाके, तो सोसाइटी में आपको थोड़ी सी पनिशमेंट तो मिलती है, आपको बोला जाता है मंदिर से बाहर चल जाओ या वर्शिप वाली जगह से बाहर चल जाओ, ठीक है। तो बेसिकली नॉर्म्स क्या होते हैं, ग्रुप शेयर्ड एक्सपेक्टेशंस होती हैं। वैल्यूज आपकी इंडिविजुअल, सब मैंने पढ़ाया हुआ है, वैल्यूज इंडिविजुअल लेवल पे होती हैं। फॉर एग्जांपल आपके कुछ <laughs> इंडिविजुअल प्रिंसिपल्स होते हैं जो आपको बताते हैं कि क्या सही है क्या गलत है, ठीक है। ये होते हैं वैल्यूज। वैल्यूज कुछ इंडिविजुअल प्रिंसिपल्स होते हैं जो आपको बताते हैं क्या सही है क्या गलत है। फॉर एग्जाम्पल आप किसी सिचुएशन में हो, अब आपका प्रिंसिपल अगर ऑनेस्टी वाला है, आप बिल्कुल ऑनेस्ट होकर वहां पर काम करोगे, आप इंटीग्रिटी के साथ काम करोगे, आप में करेज होगी कि कोई पर्सन है उसमें करेज होती है, तो ये उसका इंडिविजुअल, किसी में करेज नहीं होती है, तो ये इंडिविजुअल हमारे क्या होते हैं, इंडिविजुअल प्रिंसिपल्स होते हैं जो हमें बताते हैं क्या राइट या क्या रॉन्ग है। जैसे कंपैशन हो गया, रिस्पेक्ट हो गया, लॉयल्टी हो गया टुवर्ड समथिंग, तो ये सारे क्या होंगे, वैल्यूज, ठीक है। तो आपने याद रखना है नॉर्म्स जो होते हैं ग्रुप लेवल पे होते हैं, ग्रुप शेयर्ड एक्सपेक्टेशन होती है, और वैल्यूज जो होते हैं वो इंडिविजुअल लेवल पे होते हैं, ठीक है। नॉर्म्स जो होते हैं वो स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है, नॉर्म स्पेसिफिक होते हैं, जो वैल्यूज होती है ना वो जनरल होती है। ये सब चीजें मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन करी हुई हैं, ठीक है। और जो नॉर्म्स होते हैं उनके बात याद रखना, नॉर्म्स जो होते हैं वो सोसाइटी टू सोसाइटी या ग्रुप टू ग्रुप वेरी करते हैं, ठीक है। एक सोसाइटी में अलग नॉर्म्स होंगे, दूसरी सोसाइटी में अलग नॉर्म्स होंगे। मैंने आपको एग्जांपल के थ्रू भी पढ़ाया था। इंडिया में जैसे आप अगर ड्रिंक करते हो तो ये अगेंस्ट जाता है द नॉर्म्स, आपको ड्रिंक नहीं करनी चाहिए, बट यूएस में ये नॉर्मल है, तो सोसाइटी टू सोसाइटी नॉर्म्स जो है वो वेरी करते हैं। वैल्यूज जो होती है वो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मेरे साथ वाला पर्सन एक ऑनेस्ट है, क्या पता दूसरा ना ऑनेस्ट हो, तो वैल्यूज जो है वो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल क्या करती है, वैल्यू वेरी करती है, ठीक है। ये भी क्लियर है।
नॉर्म्स हमें सिखाते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़, नॉर्म हमें सिखाते हैं कि हमें किस तरह से बिहेव करना है किसी सिचुएशन में। मतलब हाँ, नॉर्म्स सोसाइटी में ये चीज़ सिखाते हैं कि हमें सोसाइटी में रहते वक्त किस तरह से बिहेव करना है। वैल्यूज़ ये चीज़ नहीं सिखाती कि आपको किस तरह से बिहेव करना है। वैल्यूज़ आपके अपने प्रिंसिपल हैं, आप जो चाहते हैं वो करें, बट नॉर्म्स में आपको सोसाइटी में किस तरह से काम करना है ये डिसाइड किया जाता है by the help of norms, ठीक है। और नॉर्म्स में आपको पता है पनिशमेंट वगैरह भी मिलती है, सोशल बाइकआउट वगैरह, ये चीज़ें हमने देखी थी। अब हमने पढ़ना आज folkways के बारे में। ये सारा मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि ये चारों ही सोशल इंस्टीट्यूशन का पार्ट है और इनमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। इवन जो folkways और mores है ना, ये नॉर्म्स के अंदर ही आ जाते हैं, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे बेसिकली है क्या। सबसे पहले folkways. देखो folkways दो वर्ड से बना है, एक है फॉक, पहले इसको समझते हैं ये है क्या, बाकी कोई दिक्कत नहीं, एक बार आपको कंसेप्ट समझ आ जाए ना उसके बाद ये आपको पता है थ्योरी डिक्टेट ही करनी है। फॉक और वेज, ठीक है, ये दो वर्ड से बना है folkways. फॉक का मतलब होता है लोग, ठीक है, फॉक का मतलब होता है पीपल, और वेज का मतलब होता है उनका बिहेवियर कैसा है या बिहेवियरल हैबिट, क्या बोलते हैं इसको, बिहेवियर हैबिट, मतलब उनका कैसी हैबिट्स है, वो किस तरह से बिहेव करते हैं। तो बेसिकली folkways का मतलब क्या आ गया, बिहेवियर ऑफ the people, या हम बोल सकते हैं वेज ऑफ the people. तो folkways का मीनिंग होता है वेज ऑफ the people. तो एग्जाम में ऐसे आ सकता है वेज ऑफ the people किससे एसोसिएटेड है, तो folkways के साथ। तो ये क्या है कि लोग किस तरह से वेज मतलब किस तरह से रहते हैं, उनका बिहेवियर कैसा है, उनकी हैबिट्स कैसी है, ये सारा हम folkways में करेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप किस तरह से खाते हो, किस तरह से बोलते हो, किस तरह से किसी को ग्रीट करते हो, ये सारी चीज़ें folkways में आ जाती हैं, ठीक है। तो folkways, I hope folkways आपको समझ आ गया। फॉक का मतलब पीपल, वेज का मतलब बिहेवियरल हैबिट्स, तो folkways का मतलब हो गया वेज ऑफ द पीपल या वेज ऑफ द फॉक भी बोलते हैं। तो क्या बोलते हैं, ways of the folk, folk stand for people. तो लोगों का क्या वे है, वो कैसे रहते हैं, कैसे बोलते हैं, कैसे खाते हैं, कैसे पीते हैं, मतलब हमारे एटिकेट्स क्या है, हमारे मैनर्स क्या है, वो चीज़ें आ जाती हैं folkways में, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अब आप लाइब्रेरी में बैठे हो तो लाइब्रेरी में ऊंची आवाज़ में नहीं बोलना चाहिए, तो ये हमारा क्या है, ये एक तरह का फॉक वे है, मतलब हम हमें ऊंची आवाज़ है, हमारे एटिकेट्स आ जाते हैं, मैनर्स आ जाते हैं, हमें ऊंची आवाज़ में नहीं बोलना। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई डिबेट हो रही है, एक डिबेट में दस लोग किसी टॉपिक में पॉलिटिकल डिबेट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, अब वहाँ पर एक फॉक वे ये होता है कि जब आपको बोलना आप हैंड रेज कर दो, ठीक है, हैंड रेज करके बोलो। इसका मतलब ये है कि सभी एक एक तरह का मैनर है कि मैनर वे में आप बात कर रहे हो, तो वहां पर क्या आ जाती है, हमारी folkways की बात होती है, ठीक है। उसके साथ कैसे आप खाते हो, कैसे आप किसी को ग्रीट करते हो, कैसे बुलाते हो, कैसे स्पीक करते हो, जैसे इंडियन कल्चर में आप नमस्ते करते हो, फॉक वे का पार्ट है, ठीक है। तो मतलब ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब देखो अगर सपोज करो फॉक वे में ये चीज़ आपने याद रखनी है, अगर फॉक वे ब्रेक होता है, फॉर एग्जाम्पल अगर नॉर्म ब्रेक होता था, नॉर्म जब पढ़े थे ना, ऐसे कंट्रास्ट में चला करो, कंपैरिजन कर करके समझोगे तो फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी, कंफ्यूजन नहीं रहेगी। जब हमने नॉर्म पढ़ा था, हमने नॉर्म में देखा था अगर नॉर्म टूटेगा तो सोसाइटी में ना सोशल पनिशमेंट मिलती है, ठीक है, वो <coughs> किसी भी वे में हो सकती है, कोई पेनल्टी हो सकती है, सोशल बाइकआउट हो सकता है। बट folkways में ऐसा नहीं होता। folkways अगर टूट भी जाता है तो इसको इतना सीरियस नहीं लिया जाता।
अगर सपोज करो आप किसी को ग्रीट नहीं कर रहे हो तो क्या कोई आपको कुछ बोलेगा, क्या सोसाइटी कोई आपके ऊपर नॉर्म लगाएगी इस तरह का? नहीं। तो folkways जो होते हैं ना, ये याद रखना, folkways अगर टूटते भी हैं तो इतना सीरियस इनको नहीं लिया जाता, ठीक है। अब folkways को ना मैंने आपको बोला ये नॉर्म्स के अंदर ही आते हैं, उस कंसेप्ट को समझाता हूँ। देखो, एक हमारे एक स्कॉलर ही हैं, उनका नाम है विलियम समनर। इनकी एक लाइन से आपको समझ आ जाएगा कौन है विलियम समनर। देखो यार, जो चीज़ें मैं बोलता हूँ I hope आप पेन नोटबुक लेके बैठते होंगे, उनको कहीं ना कहीं लिख रहे होंगे अपनी लैंग्वेज में, क्योंकि ये जो मैं वर्ड यूज़ करता हूँ ना ये इंपॉर्टेंट है। ये हर एक चीज़ एग्जाम में किसी ना किसी एग्जाम्पल के फॉर्म में आपको पूछ लेगा, तो फिर कंफ्यूज नहीं होगा, क्योंकि हर चीज़ <coughs> पीडीएफ में इंक्लूड करना पॉसिबल नहीं है। पीडीएफ से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप जो मैं बोल रहा हूँ आप उसको सुनो। देखो, विलियम समनर जो है उन्होंने बोला था, ध्यान से सुनो, उन्होंने बोला था जो folkways है ना वो रिप्रेजेंट करते हैं, ये लाइन उन्होंने बोलती है, folkways रिप्रेजेंट करते हैं man's unique means of adopting himself to the environment. मतलब एक इंसान किस तरह के साथ खुद को इन्वायरमेंट में अडॉप्ट करता है वो उसके folkways होते हैं। तो folkways क्या रिप्रेजेंट करते हैं, हर एक आदमी का एक यूनिक वे है अडॉप्ट करने का इन्वायरमेंट के साथ, उसको क्या बोला जाता है, folkways बोला जाता है। और इन्होंने एक बुक लिखी थी folkways, ध्यान से सुनो, इन्होंने एक बुक लिखी थी folkways. उस बुक में इन्होंने बोला था folkways मैं बुक में बोला था कि दो तरह के नॉर्म्स होते हैं, टू टाइप्स ऑफ नॉर्म। एक बुक लिखी, ध्यान से सुनो, कुछ नहीं है, सिंपल है। विलियम समनर ने एक बुक लिखी है folkways, उसमें उन्होंने बोला कि दो तरह के नॉर्म्स होते हैं। जो हमने नॉर्म्स पढ़े हुए हैं ना सोसाइटी लेवल पे, वो दो तरह के होते हैं। एक नॉर्म्स के अंदर आ जाते हैं folkways, नॉर्म के अंदर एक चीज़ आ जाती है folkways, और दूसरी चीज़ नॉर्म के अंदर क्या आ जाती है, mores. क्या आ जाती है, mores. एक है folkways, दूसरा है mores. अब folkways जो है ना, उसके लिए विलियम समनर ने कहा था कि folkways जो है वो वीक फॉर्म है नॉर्म्स की, मतलब नॉर्म की वीक फॉर्म। वीक फॉर्म होने का मतलब है कि अगर सपोज करो नॉर्म टूटता है तो पनिशमेंट होगी, <coughs> बट folkways वीक फॉर्म है, अगर टूटेगा भी तो इतनी इसमें पनिशमेंट वगैरह, सोशल बाइकआउट वगैरह नहीं होता है। तो बेसिकली ना नॉर्म्स के अंदर ही folkways या mores आ जाते हैं। mores, mores जो होते हैं ना वो स्ट्रिक्ट होते हैं। अभी हम देखेंगे जब mores पढ़ेंगे, mores स्ट्रिक्ट होते हैं, अगर आप तोड़ोगे तो उसमें स्ट्रिक्टनेस होती है, बट folkways जो होते हैं ये वीक फॉर्म होते हैं नॉर्म्स की। तो नॉर्म्स की दो फॉर्म, folkways और mores, mores स्ट्रिक्टली होते हैं और folkways जो होते हैं वीक फॉर्म। फॉर एग्जांपल ये मैंने आपको बता दिया, ये आपकी ग्रीटिंग की हैबिट है, ईटिंग की, भाई आपकी eating, for example dressing habit भी folkways में आती है। अब आप कैसा ड्रेस पहन रहे हो, क्या किसी को मैटर करता है इतना जिसमें आपका सोशल बायकॉट होगा? नहीं होगा इतना। तो folkways में ये चीज़ें आपने याद रखनी है, ठीक है। I hope this is clear to you. अब हम थोड़ा जो हमने देखा है इसको यहाँ पर डिक्टेट कर लेते हैं। देखो folkways क्या है, folkways are specific norms that define and guide behaviour in society. Folkways एक तरह के नॉर्म्स ही हैं, स्पेसिफिक सोशल नॉर्म्स ही हैं जो डिफाइन करते हैं और गाइड करते हैं किस तरह से बिहेवियर होगा सोसाइटी। मैंने आपको बता दिया नॉर्म्स के अंदर ही आते हैं according to William Sumner. Folkways are accepted ways of behaviour. Main definition folkways की यही है कि folkways accepted ways of behaviour, आप किस तरह से बिहेव करते हैं सोसाइटी में, उसको हैबिट किस तरह की आपकी, उसको ही बोला जाता है folkways. और एक्सेप्टेड वेज हो मतलब जो लोग भी एक्सेप्ट करें। Next, it represent man unique means of adapting himself to the environment. एक मैन किस तरह से खुद को एनवायरनमेंट में अडॉप्ट करता है उसको बोलते हैं folkways. इसका लिटरली मीनिंग होता है ways of the folk, already explain. Folk मतलब पीपल, वेज मतलब उनका बिहेवियर या हैबिट क्या है। अब देखो, they differ from group to group and society to society. बिल्कुल, अभी जब मैं आपको इनका नेचर बताऊंगा उसमें इस लाइन को मैं एक्सप्लेन करने के लिए आपको कुछ कंसेप्ट भी दूंगा, एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा कि folkways जो है ग्रुप टू ग्रुप और सोसाइटी टू सोसाइटी वेरी करते हैं। जो change with changing social condition. अगर आपकी सोशल कंडीशन जहां पर आप रहते हो, सोशल कंडीशन मतलब जिस सोसाइटी में रहते हो, अगर वो चेंज होगी तो उसके साथ folkways भी हमारे चेंज होते हैं। ये चीज़ भी आपने याद रखना है, ठीक है। mores जो होते हैं ना, mores में और folkways में सिर्फ मेन डिफरेंस यही है, mores रिजिड होते हैं और folkways जो होते हैं वो वीक नेचर के होते हैं। ये चीज़ आपने याद रखनी है। अब देखो, ये नेचर में ना सारे जो folkways के कंसेप्ट हैं ये आपके क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहला, folkways are social in nature. Folkways क्या होते हैं? सोशल नेचर के होते हैं। मतलब एग्जांपल मैंने ये आपको पहले भी बताई थी, सोशल नेचर होने का मतलब folkways सोसाइटी बनाती है, ये कोई जेनेटिक नहीं है, ये सोसाइटी द्वारा बनाए जाते हैं। तो folkways कोई ग्रुप या सोसाइटी बनाती है उनकी मेंटेनेंस के लिए। देखो, कुछ ऐसा बिहेवियर हैबिट सोसाइटी में बन जाती है जिनको फॉलो करने से सोसाइटी मेंटेन रहती है। फॉर एग्जांपल, अगर सपोज करो आप इंडियन सोसाइटी की बात करो, इंडियन सोसाइटी में एक ड्रेसिंग का रिवाज बना हुआ कि इस तरह से पहनेंगे तो उससे क्या होगा, मेंटेनेंस रहती है सोसाइटी में। अगर आप नहीं भी पहनोगे तो भी इतनी दिक्कत नहीं आती है। नेक्स्ट, जो folkways है वो रिपीटिटिव होते हैं करेक्टर में। मतलब फॉर एग्जाम्पल रिपीटिटिव के इस लाइन को ध्यान से समझना। देखो, अगर कोई एक प्रैक्टिस स्टार्ट होती है, कोई भी एक प्रैक्टिस स्टार्ट होती है, जब मेजोरिटी ऑफ पीपल उसको बार बार ऑब्जर्व करते रहते हैं, फॉलो करते रहते हैं, तो वो क्या बन जाता है, वो फोक वे बन जाता है। फॉर एग्जाम्पल, एक ड्रेस है, ध्यान से सुनो, एक ड्रेस है। अब एक ड्रेस था, वो पहनना शुरू किया लोगों ने, तो वो बिहेवियर बन गया, उनका बिहेवियर बन गया इस तरह का ड्रेस कोड पहनना। तो ये भी एक तरह का क्या आ जाता है, ये भी एक तरह का फोक वे आ जाता है। स्टार्ट करा था एज अ ड्रेसिंग सेंस, बाद में फोक वे बन गया। इसका मतलब क्या है कि फोक वे कैसे बनते हैं? फोक वे जो है, जब आप किसी चीज़ को बार बार यूज करते हो, जब सोसाइटी में कोई चीज़ बार बार मेजोरिटी ऑफ लोग उसको रिपीट करते रहते हैं, तो वहाँ का क्या बन जाता है, वो वहाँ का फोक वे बन जाता है, ठीक है। वो क्या बन जाता है, फोक वे बन जाता है। क्योंकि फोक वे क्या है, बिहेवियरल हैबिट। देखो नाम से ही पता चल रहा है आपका, जो बार बार आप रिपीट करोगे हैबिट बन जाएगी, तो उसी की फॉर्मेशन से क्या होगा, हमारे folkways बनते हैं। Folkways differ a lot. Folkways जो है उनमें डिफरेंस होता है, सोसाइटी टू society folkways अलग होते हैं, ठीक है। ग्रुप टू ग्रुप अगर हम बात करें folkways अलग होते हैं, ठीक है। और folkways में चेंजेस भी होते हैं, ये भी याद रखना, folkways के अंदर भी चेंजेस होते हैं, बट ये चीज़ आपने याद रखनी है, folkways जो है वो सोसाइटी टू सोसाइटी डिफर करते हैं। एग्जाम्पल के तौर में देखो यार, अगर हम बात करें इंडियन सोसाइटी में जो लड़कियां हैं वो लॉन्ग हेयर्स रखती हैं प्रेफरेबली, ठीक है, अब तो चेंज है बट प्रेफरेबली इंडिया में लड़कियां जो होती हैं उनके लॉन्ग हेयर्स होते हैं। क्या आप अगर यूएस सोसाइटी में चल जाओ या यूरोपियन सोसाइटी में चल जाओ, वेस्ट में चल जाओ, आपने देखा है लड़कियों को लॉन्ग हेयर रखते नहीं होंगी, तो वो क्या है, शॉर्ट हेयर है, ठीक है। तो ये एक तरह का फोक वे ही है ना, लॉन्ग हेयर शॉर्ट हेयर। तो बेसिकली क्या है लॉन्ग हेयर शॉर्ट हेयर, ये डिफर कर रहे हैं दो सोसाइटीज़ में। यही चीज़ मैं आपको समझाता कि folkways डिफर करते हैं अलॉट, ये चीज़ आपने फॉर एग्जाम्पल वेस्ट में कल्चर है, वेस्टर्न कल्चर है कि वहाँ पर खाना जो है डाइनिंग टेबल, अब तो इंडिया में भी बहुत ज़्यादा ये स्टार्ट हो गया, बट पहले वेस्ट में कल्चर था कि डाइनिंग टेबल में खाना खाते हैं, ठीक है। और इंडिया का कैसा कल्चर है, इंडिया का कल्चर है वो फ्लोर में खाना खाते हैं। देखो folkways ही कल्चर की फॉर्मेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जो चीज़ आपकी बिहेवियर हैबिट आप वो करते रहोगे करते वो बाद में आपके कल्चर का पार्ट बन जाएगा। For example long hair long hair रख के तो ये इंडिया के कल्चर का पार्ट बन गया लॉन्ग हेयर। तो अगर इंडिया में अब पहले क्या होता था, इंडिया में फ्लोर में सभी खाते तो ये इंडिया के कल्चर का पार्ट, अभी तो चलो डाइनिंग टेबल आ गया। ये ज़रूरी नहीं है कि folkways में चेंजिंग नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल इंडिया में पहले फ्लोर में बैठ के खाने का रिवाज था, अब धीरे धीरे वो कम होते, डाइनिंग टेबल भी स्टार्ट हो गया, तो folkways में भी चेंजेस होते हैं, ये भी चीज़ याद रखना। अभी तक हमने तीन देखा, एक तो folkways सोशल नेचर के मतलब सोसाइटी स्टार्ट करती है, जो चीज़ बार बार आप यूज़ करोगे, बहुत ज़्यादा लोग इसको बार बार रिपीट करेंगे, वो आपका एक फोक वे बन जाता है। और फोक वे सोसाइटी और सोसाइटी डिफर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल इंडिया में बोला आपको कि लॉन्ग हेयर का रिवाज है और वेस्ट में नहीं है। नेक्स्ट, इनफॉर्मल इन्फोर्समेंट। देखो folkways कोई कंपल्सिव नहीं होते हैं, कंपल्सिव मतलब ऑब्लिगेटेड नहीं है, आपने करना ही करना है, ये आप एक्सेप्ट करो या ना करो, कोई इसमें लीगल लीगल ऑब्लिगेशन नहीं है, कोई सोसाइटी आपको पनिशमेंट नहीं देगी जैसे नॉर्म में करती है। इसलिए folkways को वीक फॉर्म ऑफ नॉर्म बोला जाता है। नॉर्म में सोशल पनिशमेंट होती है बट folkways में ना के बराबर होती है, ठीक है। तो आप एक्सेप्ट करो ना करो, कोई आपको इसमें पनिशमेंट नहीं मिल रही है। अनप्लान्ड ओरिजिन, देखो आप कोई ना प्लान्ड वे में जैसे दस लोग बैठ के folkways नहीं क्रिएट करते, ऐसा नहीं होता कि आपने प्लानिंग करके फोक वे बनाया, ऐसा नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल आपने धीरे धीरे कोई चीज़ स्टार्ट करी और वो धीरे धीरे करके फोक वे बन गया, तो ये एक अनप्लान्ड वे में होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी ने एक, एक किसी ग्रुप ने एक ड्रेस पहनना स्टार्ट किया, ऐसे ही पहना होगा उन्होंने, कोई प्लान्ड वे में नहीं सोचा था कि उन्होंने बाद में ये फोक वे बन जाएगा, ऐसा नहीं होता। उन्होंने एक ड्रेसिंग सेंस स्टार्ट करा और बाद में वो ड्रेस कोड बन गया, फोक वे का पार्ट बन गया, ठीक है। तो एडवांस प्लानिंग की वजह से नहीं होता, folkways ऑटोमेटिकली ओरिजिनेट होते हैं, ठीक है। Next, folkways are numerous, folkways uncountable है, हम काउंट नहीं कर सकते, हजार एग्जाम्पल हैं folkways की। आप कैसे बोलते हो, आपका talking, dressing, way of eating, way of brushing teeth, आपका ग्रीटिंग, कैसे आप रिस्पेक्ट करते हो एल्डर को, ये सारे folkways का पार्ट है। क्या आप कैलकुलेट कर सकते हो? folkways में हजारों चीजें हैं, these are numerous one. Folkways are subject to change, भाई folkways चेंज भी होते हैं, टाइम के साथ चेंज भी होते हैं। For example fashion, for example hair style, देखो हेयर स्टाइल चेंज हुआ, पहले तेरे नाम वाला हेयर स्टाइल होता था लड़कों का, ठीक है, तो धीरे धीरे चेंजिंग करके स्पाइस आया, this that, इस तरह से लड़कियों में देखोगे हेयर स्टाइल चेंजेस होते रहते हैं, ठीक है। कहीं के बाद ना मैं लेक्चर रिकॉर्ड करते हुए ये चीज़ भूल जाता हूँ कि ये सोशियोलॉजी का पेपर सिर्फ लड़कियों ने देना है, ठीक है। तो मेरे को लगता है दोनों ने फॉर्म भरा हुआ है, बट फिर मेरे को याद आता है कि थोड़ी गर्ल्स वाली एग्जांपल्स भी यहाँ पर देनी चाहिए क्योंकि ये सिर्फ लड़कियाँ ही प्रिपरेशन कर रही हैं। तो हेयर स्टाइल, जैसे ड्रेसिंग सेंस, ड्रेसिंग सेंस जो है वो भी टाइम के साथ चेंज होता रहता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर भी एक मेरे को याद आ रहा है, पहले आपने देखा होगा अमिताभ बच्चन को पुरानी मूवीज में, तो वो जीन्स की पैंट जो पहनते थे वो नीचे से ना, मतलब वो जो उनका वो पंचर टाइप होता है वो खुला होता था। फिर बाद में टाइट बॉटम पैंट का रिवाज आया, ठीक है, चेंज हुआ, folkways है तो चेंज होगा। अब वापस जो है वो जॉगर्स का रिवाज आया, खुली खुली पैंट्स का वापस आ रहा है। तो मतलब ये जो है ड्रेसिंग सेंस विद टाइम जो है वो चेंज हो रहा है। आपने भी देखा होगा लड़कियों के भी कितने जो है कोर्स जो है वो चेंज होते रहते हैं। तो basically these are subject to change, time के साथ ये चेंजेस होते रहते हैं। नेक्स्ट, अब देखो इसके साथ ना यहाँ पर ना मेरे को ध्यान नहीं रहा, कुछ डेफिनेशन जैसे हमने नॉर्म्स और उसकी डाली थी, वैल्यूज की डेफिनेशन डाली थी जो डिफरेंट स्कॉलर्स ने दी हुई है, तो डेफिनेशन में डालना भूल गया हूँ, बट जब पीडीएफ ये ग्रुप में शेयर होगी इसमें डेफिनेशन इंक्लूड होंगी, किस ऑथर ने क्या डेफिनेशन दी हुई है वो देख लेना। बेसिकली यही डेफिनेशन है। folkways मैंने आपको बता दिया, आपको समझ आ गया कि folkways क्या है। folkways लोगों के बिहेवियर हैबिट को बोला जाता है। These are the weak form of norms. अगर आप इसको तोड़ते हो कोई सोशल ऑब्लिगेशंस आपके ऊपर नहीं आएगी। और बाकी जो इसका नेचर है वो पढ़ ले, इसी के बेसिस में डेफिनेशन भी बनी होती है डिफरेंट ऑथर्स की, वो एग्जाम में जाने से पहले देख लेना, क्या पता कोई पेपर में आ जाती है। नेक्स्ट is mores. अब बच गया हमारा लास्ट mores. चार थे ना सोशल इंस्टीट्यूशन में जो हमें पढ़ने थे, एक क्या था, एक था norms, values, folkways and mores. तो अब हम mores को देखेंगे। देखो mores जो है ये एक लेटिन वर्ड से लिया है, तो ये चीजें आपने याद रखनी है, साथ साथ लिख दो, लेटिन वर्ड से लिया है। लेटिन वर्ड क्या है, mores, ठीक है, लेटिन वर्ड क्या है, mores. mores का मीनिंग होता है custom. So these are basically the customs, ठीक है, कस्टम्स है। These are the rigid form of norms, ये याद रखना, these are the rigid form, ये स्ट्रिक्ट लॉज ऑफ सोसाइटी के जो मानने पड़ते हैं, अगर नहीं मानोगे तो सिवियर पनिशमेंट होगी, ठीक है, ये चीज आपने याद रखना है। सबसे पहले हम देख लेते हैं, नेचर देखने से पहले टाइप्स ऑफ नॉर्म्स देख लेते हैं, mores की टाइप देख लेते हैं। mores दो तरह के होते हैं, एक होता है पॉजिटिव mores, एक होते हैं नेगेटिव mores. पॉजिटिव mores वो होते हैं जो आपको करने हैं भाई, ये रिप्रेजेंट करता है डूज, मतलब जो आपने सोसाइटी में करने। नेगेटिव mores डोंट्स, जो आपको सोसाइटी में नहीं करना, अगर करोगे तो you will face severe punishment by the society. ये नहीं है कि लीगल पनिशमेंट और बाय the society आपको पनिशमेंट मिलेगी। अब पहले पॉजिटिव mores मतलब जो आपको करने, डूज में क्या आ जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल रिस्पेक्ट एल्डर्स, बड़ों की इज्जत करना करनी चाहिए, ओल्ड पीपल की टेक केयर करना, अपनी कंट्री को प्यार करना, this is also more. अगर आप अपनी कंट्री को प्यार नहीं करते हो, आप अपनी कंट्री के अगेंस्ट जा रहे हो, तो देखो आपके आपको सोसाइटी बाइकआउट करेगी। स्ट्रिक्ट लॉ लीगल भी आते हैं उस केस में, बट सोसाइटी भी करेगी। तो मैंने कहा ना mores थोड़े स्ट्रिक्ट होते हैं। अगर folkways, अगर आपकी ईटिंग हैबिट चेंज है तो क्या आपको कोई सोसाइटी कुछ बोलेगी? नहीं बोलेगी। एक पर्सन चम्मच से खाता है, दूसरा हाथ से खाता है, क्या सोसाइटी कुछ बोलेगी? नहीं। folkways में ना इतना लीगल नहीं होता या इतना सोसाइटी पनिशमेंट नहीं, वो mores में होती है। आप अपनी कंट्री के अगेंस्ट बोलोगे तो आपको तो बोला, सोसाइटी बोलेगी। उसके बाद और क्या आता है जो आपको करना चाहिए पॉजिटिव मोर में? सच बोलना चाहिए, ठीक है, स्पीकिंग ट्रूथ। सोसाइटी को सर्व करना चाहिए, ठीक है, सोसाइटी को सर्व करना भी मोर है, मतलब सोसाइटी को किसी भी वे में आप सर्व कर सकते हो, एक पर्सन की हेल्प कर, दो, दस, बीस ऐसे कर सकते हो, ठीक है। नेगेटिव मोर्स में जो आपको नहीं करना चाहिए, आपको गॉड को डिसरिस्पेक्ट नहीं करना है। आप किसी के गॉड को डिसरिस्पेक्ट करोगे तो ये आपके मोर्स में आ जाएगा, ठीक है, तो मोर्स में आ जाएगा तो फिर सोसाइटी देखो किस तरह से रिएक्ट करती है, ठीक है। स्टील नहीं करना है, बुद्धा के टाइम में जो बोला हुआ है बुद्धिज्म में, चोरी नहीं करनी है, झूठ नहीं बोलना, ये सारे क्या आ जाते हैं, ये मोर्स में नेगेटिव मोर्स आ जाते हैं जो आपको नहीं करने, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट जो मोर्स के बारे में लिखा हुआ है थोड़ा देख लेते हैं, then इसका नेचर देखेंगे। मोर्स डिनोट बिहेवियर पैटर्न, आपका बिहेवियर किस तरह से है, which are, ध्यान से सुनो, which are not only accepted but are prescribed also, मतलब बट ऑल्सो प्रिस्क्राइब्ड लिख लो यहाँ पे। मोर्स जो है वो ऐसे बिहेवियर पैटर्न है। सर FOLKWAYSMORESSOCIAL में बिहेवियर पैटर्न है, बिल्कुल थे, बट फर्क है। मोर्स वो बिहेवियर पैटर्न है जो ना सिर्फ एक्सेप्ट होते हैं, मतलब हर कोई बंदा चाहता है कि ऐसे मोर्स हो, but also prescribed by society, impose भी करती है कि ये करने आपने, ये मोर्स रखने। FOLKWAYSMORESSOCIAL कोई इंपोज नहीं करता आपके ऊपर, ठीक है। Next, folkways which are compulsive and become regulator of behaviour then it is referred to as more. Simple है। वो FOLKWAYSMORESSOCIAL, FOLKWAYSMORESSOCIAL लीनियर थे, कंपल्सिव नहीं थे, बट अगर FOLKWAYSMORESSOCIAL कंपल्सिव बन जाए, कंपलसरी बन जाए, अगर FOLKWAYSMORESSOCIAL कंपलसरी बन जाए और वो ह्यूमन बिहेवियर को रेगुलेट करने शुरू हो जाए, तो वो क्या बन जाता है, मोर बन जाता है। सर हमें समझ आ गया मोर जो है FOLKWAYSMORESSOCIAL की रिजिड फॉर्म है, बार बार रिपीट क्यों कर रहे हो? बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ कि ये चीज़ आपके दिमाग में फिक्स हो जाए। आज मैं पढ़ा रहा हूँ ना तो आपको लगेगा सब आता है, बट अगर मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा तो आपके भूलने की प्रोबेबिलिटी भी बढ़ जाएगी, तो मैं नहीं चाहता कि आपको ये चीज़ें भूलें। Next, violation of mores bring individual strong disapproval and severe punishment. अगर आप मोर्स को वायलेट करोगे तो स्ट्रॉन्ग डिसअप्रूवल मिलेगा इंडिविजुअल को और सीवियर पनिशमेंट भी दे सकती है सोसाइटी, ठीक है। Next, mores are more compulsive, regulative and rigid than the folkways. ये ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, मोर्स जो है वो कंपल्सिव है, रेगुलेटिव है और रिजिड है then the FOLKWAYSMORESSOCIAL. अब नेचर एंड कैरेक्टरिस्टिक मोर के हैं तीन चार, वैसे तो ऑलरेडी मैंने आपको ये सब एक्सप्लेन कर दिया, इसको भी देख लेते हैं और इस टॉपिक को हम क्या करेंगे, कंक्लूड करेंगे, कल कुछ नया स्टार्ट करेंगे। Nature and characteristics of more, पहला, mores are the regulators of our social life. हमारी सोशल लाइफ को जो है मोर्स क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं। मैंने अभी बताया आपको, मोर्स जो है वो रेगुलेट करते हैं हमारी सोशल लाइफ किस तरह से होगी। देखो, अगर मोर्स सोसाइटी लगाती है, जो पर्सन मोर्स को फॉलो करेगा, सोसाइटी जो है, जो पर्सन मॉरली राइट होगा और मोर्स को फॉलो करेगा तो सोसाइटी उसको रिवार्ड करती है, ठीक है, that is good. But अगर आप मोर्स को वायलेट करते हो, मॉरली रॉन्ग करते हो, तो सोसाइटी आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन भी लगाती है। तो मतलब इसका मतलब ये है कि मोर्स जो है वो रेगुलेट करते हैं आपके बिहेवियर को, ठीक है, आपकी सोशल लाइफ को रेगुलेट करते हैं। Mores are relatively more persistent. हाँ, FOLKWAYS जल्दी जल्दी चेंज होते रहते हैं, बट मोर mores जो होते हैं इतने जल्दी चेंज नहीं होते। ऐसा नहीं कि मोर चेंज नहीं होते, होते हैं but after a long time. अगर कोई गलत मोर है तो वो चेंज हो जाएगा, बट सही मोर जो है वो इतना जल्दी चेंज नहीं होता, वो लंबे समय तक रहते हैं। इवन ये कंजर्वेटिव एलिमेंट बन जाते हैं सोसाइटी का। कंजर्वेटिव एलिमेंट मतलब ट्रेडिशनल एलिमेंट बन जाते हैं सोसाइटी का और इतने ईजिली चेंज नहीं होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के तौर पर, बट सर मान लेते हैं कि mores कंजर्वेटिव पार्ट बन जाते हैं हमारी सोसाइटी के, चेंज नहीं होते, बट ऐसा कोई एग्जाम्पल दो जो चेंज भी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल बता देता हूँ, for example child marriage. Child marriage भी एक तरह का मोर है। क्यों मोर है? क्योंकि ये सोसाइटी में ऐसा क्रिएट हो गया था, लंबे समय तक चला, बट क्या अब चाइल्ड मैरिज को कोई प्रमोट करता है? नहीं करता है। तो ये खत्म भी हो जाते हैं। क्यों होते हैं खत्म? mores भी खत्म हो सकते हैं। <coughs> उसका रीज़न यही होता है कि अगर कोई मोर अच्छा नहीं है सोसाइटी के लिए, एट that time सोचा गया होगा सोसाइटी के लिए अच्छा है, बट अब नहीं है अच्छा, इसलिए अब मोर चेंज हो रहा है। इवन जो सती प्रथा है, प्रैक्टिस ऑफ सती, वो भी अब धीरे धीरे खत्म हो रही है, ठीक है। अब जैसे मुस्लिम्स में भी बहुत सारे जैसे पर्दा सिस्टम था, वो भी अब धीरे धीरे खत्म हो रहा है। क्यों? उस टाइम के लिए वो रेलिवेंट था, बट आज के लिए उसको रेलिवेंट नहीं माना जाता है, ठीक है। अब इसको अदर सेंस में कोई भी नहीं लेना, अगर कोई रिलीजन वाला सेंस है कोई भी नहीं लेना, जैसे चाइल्ड मैरिज और ये पर्दा सिस्टम का, बट मैं आपको समझाने के लिए चीज़ें बोल रहा हूँ कि उस टाइम पे मे बी इसकी रिक्वायरमेंट हो, बट आज इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, सो मोर भी चेंज होते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मोर चेंज नहीं होते, बट मोर जो है वो रिलेटिवली परसिस्टेंट है। अगर हम FOLKWAYS से कंपेयर करें, मोर जो है वो लंबे समय तक क्या करते हैं, एग्जिस्ट करते हैं। नेक्स्ट, mores भी वैरी करते हैं ग्रुप टू ग्रुप, बिल्कुल वैरी करते हैं। फॉर एग्जाम्पल कुछ ग्रुप्स, फॉर एग्जाम्पल इंडिया में, फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए इंडिया में मोनोगैमी का कल्चर है, ठीक है। इंडिया में हम मोनोगैमी को प्रमोट करते हैं। मोनोगैमी मतलब एक शादी करना, ठीक है। अब किसी को ज़्यादा करनी है वो कर सकते हैं, बट एक शादी करना मोनोगैमी में हम इंडिया में प्रमोट करते हैं। भाई अगर आप चले जाओ हाँ ये अरब नेशंस में, वहाँ पर पॉलीगैमी का कल्चर है, ठीक है, वहाँ पर पॉलीगैमी है। तो देखो ना, है तो mores है ना, mores है, ये दोनों ही mores है। मोनोगैमी भी एक तरह का स्ट्रिक्ट पार्ट बन जाता है सोसाइटी का। अब हम अगर कोई एक पर्सन, अगर एक ऐसी सोसाइटी में पर्सन रहता है जहाँ पर मोनोगैमी का कल्चर है, अगर तुम वहाँ पर पॉलीगैमी करोगे ना, लोग आपको मतलब सोसाइटी से बाहर निकाल देंगे, ठीक है, ऐसा भी होता है। बट कई जगह, कई सोसाइटी ऐसी है जहाँ पर ऑलरेडी पॉलीगैमी चल रही है, सो सोसाइटी सोसाइटी वेरी करते हैं। फॉर एग्जाम्पल एस्किमोज जो है उनमें फीमेल इन्फेंटिसाइड होता था, बट आज सोसाइटीज में फीमेल इन्फेंटिसाइड को रोका जाता है, फीमेल इन्फेंटिसाइड नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये वैरी करते हैं from group to group. Mores are backed by values and religion, values and religion भी mores को सपोर्ट करते हैं, तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। I hope this is clear to you. जहां तक रही बात डेफिनेशंस की, इनके साथ डेफिनेशन इंक्लूड करके पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम ग्रुप में आपके साथ शेयर कर दी जाएगी। अगर आप फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आपने पहले स्पेशलाइजेशन की वीडियो नहीं देखी हुई है तो प्लेलिस्ट में जाके देखो, सुपरवाइजर स्पेशलाइजेशन करके, इवन स्कीम्स की भी है, स्कीम्स भी आती हैं तो उनको कवर करो साथ साथ।
आज लेक्चर थोड़ा लेट हो गया, sorry for that, but lecture time पे ही आएंगे। और जिस दिन लेक्चर नहीं आता है ड्यू टू सम रीजंस, कई बार वो कल मैं मॉक के लिए उसमें बिजी था थोड़ा काम पे वेबसाइट, तो लेक्चर नहीं आ पाया। जिस दिन लेक्चर नहीं आता है, व्हाट यू शुड डू, आपको ना बाकी प्लेलिस्ट में जाके जो सुपरवाइजर का और पोर्शन है ऑलरेडी पढ़ाया हुआ उनको कवर करना चाहिए, ठीक है। इसी तरह मैं आपको ये चीज़ बताऊंगा, अगर आप फाइनेंस एसआई में है गिव टेस्ट, अगर आपने सुपरवाइजर की तैयारी करें, do not take test from anywhere, we will provide you the best test, but time के साथ जब हमें लगेगा ये एग्जाम आने वाला है तभी हम आपका जो टेस्ट शेड्यूल है वो भी करेंगे। इवन हम ओ एम आर बेस्ड भी प्रोवाइड करते हैं, तो इवन फाइनेंस एसआई के जो बच्चे हैं मैं उनको हाईली रिकमेंड करूंगा कि वो मॉक टेस्ट में इनरोल करें। टेस्ट बिल्कुल भी महंगा नहीं है, आप जब देखोगे ना जाके आपको लगेगा कि मतलब इतने प्राइस में कैसे ही प्रोवाइड करें, तो हम कर सकते हैं आपके लिए। तो आपने उन टेस्ट में ज़रूर इनरोल करना है। सारा शेड्यूल जो है वो मैं अभी कमेंट सेक्शन में पिन कर देता हूँ एक वीडियो, और टेलीग्राम में भी शेयर करी हुई है मैंने, और मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, उसको देख लेना। और टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करना, वहीं पर हम पीडीएफ वगैरह शेयर करते हैं। और आप सिंसियरिटी से इन वीडियोस को देखें, व्यूज़ थोड़े कम भी हो जाते हैं कई बार, इन वीडियोस में कम हो रहे हैं, स्कीम्स में ज़्यादा आ रहे हैं, तो लेक्चर साथ साथ देखा करो, लेक्चर में डिले नहीं करो, क्योंकि इसी दिन मैंने डिले करना शुरू कर दिया फिर मतलब पूरा सिस्टम ही खराब हो जाएगा, ठीक है। I hope this is it for today, thank you so much for watching.